हलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का एकवा फिर से मेरे चैनल पर तो ये सीजन सबसे अच्छा चल रहा है बारिस का अगर सुरू हो गया है और सभी जगे बारिस इसमें हो रही है मौसम बहुत अच्छा हो रहा हुमिडिटी है मौसम में बीच में गरम हो जारा लेकिन आवर वाले जो प्लांट हैं जो हाड़् ए cudर करनी हैं सारी इंफोर्मेशन इस वीडियो में दूंगी तो देन ना कृटिए कर दो इसटारٹ कते हैं इसे पहले अगर मेरे चैनल पर नए हैं उचनल में भी जुड़े हैं नए तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें अब बेर आरकन क्लिक करें जैसे कि मैं और वीडियो डालूं तो आपको नोटिफिकिशन मिलता रहे तो चली लगाते हैं धेर सारी कटिंग तो ये देखिए गुलाब का पौदा है मेरा तो मैं इसे स्टार्ट करते हूँ इस समय आप गुलाब की धेर सारी कटिंग लगाएं और नए नए पौधिये बनाएं और वैसे भी टाइम होता थोड़ा बहुत आप प्रूनिंग कर्स करते हैं तो कटिंग निकलती हैं तो इससमें गुलाब की कटिंग लग जाती बहुत आराम से लग जाती तो सबसे पहले यह सबस्क्ड आप और किसी चीज़ सेिह पूंच लें जिससे कि इसमें इसमें यह इसितर इस तरह से कोई से ले लें थोड़ा से मोटी हो देखिए इस तरह से काट लिए इस तरह कि अमने इस टीर्षा काटते हैं तो ठीक. Rangers रहता है और नोड एरिया के नीचे काटा करें ह तो इस तरह से लीफ हटा लेंगे बस थोड़ा सा रहने दोंगी इस तरह से गुलाब की कटिंग हो गई तो आप गुलाब की बहुत सारी कटिंग लगा सकते हैं कटिंग करने के बाद आप किसी चीज में मगगें पानी ले ले लिए और उसमें डालते हैं जिसके और फिर वह ड्राय नहीं होती है इस तरह से डालते जाएं और जो भी ले नहीं है आपको उस तरह से लेते जाएं त्वेफ इस समय हिविस्कस का प्लांट गोडएल की कर्टिंग आप लगा सकते हो बहुत साअ Amazon अगर आपके पास एक प्लांट है तो आप लगा लीजिए लगाई हूए हैं और मेरे काफी सारे बन चुक तो यह विसकास की cutting है इस तरह से ले ले लेंगे तो यह लग जाती बहुत ईजबी लग जाती है इसतर से गटिंग लें मेरा क्योंकि बहुत अच्छा चल़्ा है इसकं नहीं लगाउंगी और इस तरह से आभ यह मेरा यह पर पल वाला टेकोमा है यह पास पर पलबी है यह जो इसामया आपके कोई भी टिकोमा आपके पास हो यह लो हो परपल हो देशी वाला हो या फिर यह हाई रेड वाले हो कोई भी हो आप इससे में कटिंग लगा जाएगी तो यह नेक्स्ट व्लीडिंग हार्ट की समय आप कटिंग लगाए लग जाएगी कुछ प्लांट होते हैं न जो हो रही है बहुत अच्छी फ्लावरिय हो रही है यह रेड वाली है इंट थोड़ा से इसका वह ग्रीन होता है जो फ्लावर पॉर्ट होता है इस तरह से दिखें आप इसको यहां से कट करें बहुत जरूरी है तब इसकी कटिंग लगेगे यह देखें से एक त्वह बुसी ह तो जब आप मिट्टी में लगाएंगे या जो जिस भी आप्स्वाइल मिक्स में लगाएंगे तो यह अंदर जाना बहुत जरूरी लिए तो यह मेरी ब्लेडिंग हाट की कटिंग यह देखिए यह मेरा मनो कामने का पौदा है इसमें बहुत अच्छी फ्लावरिंग हो रही ह यह बस पूरा ऐसे खिलता देखिए पूरे से कलियां आ रही है अभी यह पूरा भर जाता भी मैंने एक वीडियो भी इसके पूरा डाला हुआ था और दस पंदर दिन के लिए फिर शान्त हो जाता उसके बाद फिर से बहुत सारी कलियां बनती है और बहुत अच्छी स्में पतली भी ना हो जो टॉप के बाद वाली जो होती है इस तरह से यह बहुत ग्रीन है ग्रीन के बाद जो होती है थोड़ा सा वह वाली लीजेगा बहुत ग्रीन मत लगाए एक ग्रीन वाली नहीं लगेगी उसके नीचे का पार जो होता उसको लीजेगा इस तरह से बहुत ज बड़ सारे इसमें बहुत टाइम से खिला था और ये निकल चुका देके जड़ रहा हुए तो इस समय आप इसकी कटिंग लगा ये बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती है और ये जमीन में तो और भी अच्छे होते हैं बहुत सारे बंच में फ्लावर साथ हैं और काफी वह बहुत अच्छा बादल बादल चल रहे हैं तो इसे बहुत अच्छा सीजन है तो इस समय आप इसकी कटनी लगा, यह बहुत अच्छी तरह से लग जाती है, कोई भी चांदनी का प्लांट इससे बड़ी वाली भी होती है, उसकी कटनी भी लग जाएगी, तो आप कोई भी आपके पास जो भी प्लांट हो, जिस भी चांदनी का हो, आप लगा लीजे, लग खुश्बू लेंगे, तो यह चोकलेट की तरह देख खुश्बू आती है, हलकिसी स्मयल चोकलेटी होती है, और यह इस तरह जितनी स्टेम से निकलेंगी, उतनी ही इसमें फ्लावरिंग आती है, इस तरह से यारी नहीं है, बड़्ड सी पूरा खिलता जाता है, तो अब य को दोनों दोनों अभी खिलेंगे तो पूरा में वा पता है और बार्समा भी खिलता है और इसी टाइम के भी लग जाती है आप इतनी कटिंग लीजिएगा देखिए मैंने यहां से कट किया था तो यहां से दो ब्रांच आगें क्योंकि अब इस खिलने का टाइम है ब्रांच इस निकल चुकी ओलेडी तो अभी मैं इसकी कटिंग नहीं करूंगी और इतनी कटिंग लीजिएगा मौटी वाली जो होते कॉधर यह देखिये शरीम का इसको लॉली पॉप भी बोटरर फ़लाइ भी कहते हैं इसलाए से फ्लावर आते रहते हैं तो इसकी कटिंग लग जाएगी बहुत इज़ी लग जाते हैं इसके मैंने कई काध्र बनाये हैं लोगों को दिए वी हैं और इस तऱ देखिए और इसमें नहीं नहीं देखी लीफ आ गई है जब खिलेगा तो पूरा भर जाता तो यह मेरा ब्राउन वाला है तो यह है श्रिम का प्लांट जिसको लॉल्यू पॉप यह बटरफ्लाइ प्लांट भी कहते हैं और नेक्स्ट है यह लेंटाना का पौधा इसमें बहुत अंध भी कटिंग अगर आपको कहीं मिल जाती है और कर दो भी लगा सकते हूं तेंछे से फूल्हाथे हैं गुच्छे है समेल बहुत अच्छे नहीं लगतेगा लिज़त फ्लावर्स जब खिलते हैं यह भर जाता है ना जब तो अच्छे लगते हैं इसमें पॉच्छुल का की देर सारी कटिंग लगाई इसा मेरा बहुत सारा खिल रहा है और देखिए यह वाला है कितने सुन्दर सा बिलकुल लगता है जैसे ना बिलकुल फ्लावर भरा हुआ है बुक्वे की तरह खिल लाई है देखिए मैंने बहुत सारी कटिंग लगाई मैं लगाती रहती हूं इस तरह से देखिए यह देखिए यह भी लगी हुई है तो पॉर्चुल का की कटिंग तो लगाते रहा करें इस तरह से लगती रहती है और इसी मैं तो कटिंग करते हूं पॉस्लिका की कटिंग आप लगा सकते हो इस समय आप विंका की कटिंग लगाए धेर सारे बिंका बन जाएंगे देखिए यह मेरे हाइब वाले विंका है बहुत अच्छी फ्लावरिंग इसमें होती रहती है और देखिए उस टाइम मैंने इसके कटिंग किया था तो इधर से कई सूट्स आ गए हैं नई नई ब्रांचेस आई हैं तो इसका यह भी रहता है जितना आप कटिंग करेंगे उतना ही भुसी होगा और आपको नया प्लांट यहां से त्यार हो जाएगा इसमें आप एक जोरा की कटिंग लगाए एक जोरा की कटिंग बहुत इसली लग है हैं आप इस तरह से चाइना डॉल दौ्ट लें तो इधर से ना ले अगर अपर लगा हुआ है तो तो देखिए इस तरह से आप उपर की दर से लिए थोड़ा से उपर है थोड़ा सा नीचे से कटिंग ले या कोई आपका ये बुसी है मेरा तो भी सीधा जा रहा है ये तो अगर बुसी है ब्रांच निकली है तो उससे थोड़ा जो उपर का टॉप का एरिया होता है ग्रीन वाला उसके थोड़ा सा नीचे से लेंगे कटिंग तो लग जाती देखिए इसमें फ्लावर्स आ रहे हैं और बहुत एजली कटिंग से लग जाता मेरे पास एक प्लांट था गंबले में मैंने लगा के रखा हुआ था और एक से कई बन गए हैं फिर मैंने इसको जमीन में भी लगा दिया है ये हैस की तरह आप लगा सकते एक बॉर्डर में बनाने लिगा सकते बहुत खुबसूरत लगते हैं इसके स्टेम्स ले लीजे कोई भी स्टेम्स अब जैसे फूल खिल चुके हैं और फिसको आप में स्टेम्स एक ले लीजे एजली लग जाती मेरे पास दो कल्यने ये हाइबरेड वाली है जो छोटी इसका इतना ही उंचा होता इसका प्लांट और एक मेरे पास द लगा सकते हो ये है मैक्सिकन पिटूनिया और नेक्स्ट है मुसंडा ये मुसंडा की आप इसमें कटिंग लगा सकते हैं इसमें बहुत सुन्दर से कलर्स में फ्लावर्स आते हैं मेरे पास चार कलर के हैं ये यलो वाला है मेरा और पिंक भी है वाइट भी है बहुत बगान बिल्या लाका टो उप् में बहुत उस्टु इसड़ी लग जाए, भी ही हुएं जाए, जब इसके पर रहे数 में आप जारी है जाए कि मिल जारी आप यहाँ नहीं लगाए, तो आप कंप ले सकते हैं तो इससे में बहुत एज़ी लग जाती है मैं वही कहती हूं जब भी कटिंग लगाए दो तीन लगाए करें एक सिंगल ना लगाए चार पांच लगाए जितनी भी लगाए तो आपको सफंता मिलेगी तीन-चार कटिंग लगा सकते हैं देखिए इसमें बहुत सारी बट्स आ हो गए देखिए और इसकी कटिंग में लगा चुकी थी और रेड़ी देखिए इसमें लग गई अभी में निकालोंगी नहीं क्योंकि निकाल के दिखाने से फिर वह उसकी रूट डिस्टर्ब हो जाएगी और तीन लगाए थी यह अभी हरी है इसमें लीफ नहीं आई है औ और यह वाली भी लग चुकी है देखिए इसमें भी ग्रीन लीफ है तो मैं तो जिसमें कटिंग ऐसे किया मैं उसी पॉट में लगा देती हूं और बहुत एजली लग जाती है और यह भी गुड है जो इसको चाइना गुड हैल कहते हैं बहुत सुन्दर सा फूल होता है इस विस्कस की विराइटि कहलाती यह तो यह जब खिले आपके साथ इसको मैं शेर करूंगी तो इसकी भी आप कुटिंग इहां से करेंगे तो बूशी भी हो जाता है और यह कटिंग भी लग जाती यह और देखिए और देखिए आप हर्सрас ऋरंगार की कुटिंग इसंसमें ल कट्टिंग लगा यह इसँ जग कर दिया संब तो इसे कट्टिंग को उद्या लगा है कि ब्रेंग को ब्लागाना किसे तो कोई भी आप उसकी मिट्टी वैसी ले लिए वेल्डरें मिट्टी इसमें एक भाग आप मिट्टी मिला लीजे एक भागी सेंड मिला लीजे उसमें लगा देते हूं और नीचे की लीफ हटाते जाएगा जो भी आपकी स्टेम से नीचे की इस तरह से सारी लीफ हटा दे इस तरह से में डिप करके लगा सकते हैं और इसमें होल करिए जिससे हमारा यह रूट वाला पावडर निकले नहीं और इस तरह से लगा देजिए नोड एरिया अंदर जाना बहुत जरूरी है इस चीज का जरूर ध्यान रखे और हलका सैसे प्रेस कर दे इस तरह से दिखिए सभी कि बहुत सारी कटिंग लगाती हूं फिर इतर उतर बहुत सारे पॉट लगने होते हैं तो एक साथ लगा देती हूं लगाती हूं जब भी कटिंग करती हूं मैं उसी पॉट में लगा देती हूं यह तो अलग से मैं आपको वीडियो बनाती हूं जब आपको दिखाने के लि लेकिन सेर्थी अर्यूप से बचाना है और कटिंग को बहुत जवधा, पानी त भी बचाना है इस तरह से जैसे बहुत सारी लीफ हटा दें नीचे से सारा नीचे मिट्टी में लीफ वाल Butter गल जाएगी तो जो आपकी जो कटिंग है वह भी खराब हो जाएगी तो जो भी नीचे लीफ आप हटा दें बस थोड़ा सा उपर रखें तरह से दिखें नीचे की मैंने सारी लीफ हटा दी और यह बहुत एजली ऐसे लग जाता है इस तरह से लगा दें तो आप इसका यूज कर सकते हो रोट हार्मोन का या फिर आप अलोवेरा का यूज कर सकते अलोवेरा जैल में लगा सकते हो या फिर आप सिनेमन पाउडर का भी यूज कर सकते हो तो इस तरह से आप कर्टिंग लगाएं और थोड़ा-थोड़ा साइस में पानी डाल दें इस तरह से सावरिंग करते हैं पानी का अलका सा धीरे से साइड में अगर आपकी मिट्टी यह था कटिंग का वीडियो फ्लावर वाले प्लांट का जरूर लगाएं तो आई होप आपको कुछ जरूर इंफोर्मेशन मिली होगी और वीडियो पसंद आया होगा तो अगर मेरा वीडियो पसंद है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें शेयर करें अपने फ्रेंड्स औ एक क्यार बाबाई